नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
आईआईटी मद्रास ने भारतीय मसालों को लेकर एक रोचक रिसर्च पेटेंट कराया है। इस रिसर्च में दावा किया गया है कि भारतीय मसालों से कैंसर को ठीक करने की दवा बन सकती है। रविवार को जानकारी दी गई कि इसका क्लिनिकल ट्रायल जल्द शुरू होगा। 2028 तक ये दवाएं मार्केट में भी मिल सकती है। रिसर्चर्स ने दावा किया है कि भारतीय मसाले lung cancer cell, breast cancer cell, colon cancer cell, cervical cancer cell, oral cancer cell और थायराइड कैंसर सेल में एंटी कैंसर एक्टिविटी दिखाते हैं। ये मसाले नॉर्मल सेल में सेफ रहते हैं। रिसर्चर्स फिलहाल इसकी लागत और सेफ्टी की चुनौतियों पर काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जानवरों पर इसकी स्टडी हो चुकी है। यह रिसर्च आईआईटी मद्रास के एलुमनाई और प्रतीक्षा ट्रस्ट के जरिए इन्फोसिस के को फाउंडर गोपाल कृष्णन की फंडिंग के कारण आगे बढ़ रही है। आईआईटी मद्रास की chief scientific officer Jayas Nirmala ने कहा, कई स्टडी में यह दावा किया गया है कि कॉमन कैंसर इससे ठीक हो सकते हैं, लेकिन कैंसर ठीक करने के लिए कितनी डोज चाहिए ट्रायल में साफ होगा।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।